का स्वागत है हमारे YouTube channel calls the market में। आज हम दो शेयर के बारे में बात करते हैं तो उसमें पहला शेयर देखें तो विशेषज्ञों ने कहा कि यह शेयर 950 तक जाएगा। कोरोना के बाद शेयर बाजार में ऐसे कई शेयर हैं जिन्होंने निवेशकों को मल्टीबैगर रिटर्न दिया। ऐसा ही एक स्टॉक है नारायण हृदयालय। यह हेल्थ केयर स्टॉक लगभग रुपया दो सौ से बढ़कर रुपया सात सौ पंद्रह प्रति शेयर हो गया। वहीं स्थानीय ब्रोकरेज प्रभुदास लीलाधर का अनुमान है कि लंबी अवधि में शेयर नौ सौ पैंसठ प्रति शेयर तक जा सकता है। इसके साथ ही हेल्थ केयर स्टॉक को ब्रोकरेज ने बायटेक दिया। इसका मतलब है कि ब्रोकरेज को इस हेल्थ केयर स्टॉक से पैंतीस फीसदी से ज़्यादा के रिटर्न की उम्मीद है। ब्रोकरेज का कहना है नारायण हृदय ने हमारे अनुमान से ज़्यादा E B I T D A बताया बनाया है। कंपनी का राजस्व साल दर साल अठारह परसेंट बढ़ा है, शुद्ध कर्ज भी कम हुआ है। हमें उम्मीद है कि यह वृद्धि जारी रहेगी। ब्रोकरेज के मुताबिक कंपनी की अगले दो से तीन साल के लिए आक्रामक कैपेक्स योजना को जारी रखने की भी योजना है। इन सभी कारकों के कारण शेयर का लक्ष्य मूल्य नौ सौ बीस रुपये प्रति शेयर तय किया गया है। दूसरा शेयर देखें तो एल आई सी निवेशकों के अच्छे दिन वापस आ गए। जानकार ने बताया कि कीमत सात सौ सत्तर रुपये तक जाएगी। अडानी हिंडनबर्ग विवाद के बीच एल आई सी के शेयर गिरावट के साथ खुले। यह एल आई सी के I P O के ऊपर प्राइस बैंड से पचास फीसदी कम है। इस गिरावट के बीच कई ब्रोकरेज हाउस को एल आई सी पर भरोसा है। उन्हें लगता है कि निकट भविष्य में इस सरकारी कंपनी के शेयर की कीमत सात सौ सत्रह रुपये के स्तर तक जा सकती है। यस सिक्योरिटीज की एक रिपोर्ट के अनुसार यूलिप्स ने अन्य उत्पादों से बेहतर प्रदर्शन किया है। यूलिप्स में एल आई सी की बाजार हिस्सेदारी बहुत कम है, इसलिए इसमें बहुत अधिक संभावनाएं है। हम सात सौ सत्रह रुपये के लक्ष्य मूल्य के साथ खरीद की रेटिंग बनाए रखते हैं। तो इन दो शेयर में आप अपने ब्रोकरेज की सलाह के साथ खरीद सकते हैं। तो आज के लिए इतना। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। जय हिंद, जय भारत।